के सभी मंत्रिमंडल, मिथिलेश ठाकुर हो गए, इरफान अंसारी जी हो गए, दीपिका पांडे जी हो गए, सबसे हम लोग फोन किए, सबसे, सबको ही जा रहा है, सबको हाथ जोड़ रहे हैं, लेकिन मिलने से इनकार कर दिया जा रहा है। आखिर क्यों? इस राज्य का मुखिया अगर छात्र से नहीं मिल सकता तो किनसे मिलेंगे? सिर्फ राजनीतिक संगठन के लिए राज्य मिलने के लिए मुख्यमंत्री से बना है। बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको ग्यारहवीं से तेरहवीं जेपीएससी को लेकर इकतीस जुलाई को एक नोटिस जारी किया गया था। उस नोटिस में बताया गया था कि ये आपका अति शीघ्र ये आपका रिजल्ट जारी होगा और अगस्त के द्वितीय सप्ताह में आपका साक्षात्कार प्रारंभ होगी, मतलब बोले थे इंटरव्यू। लेकिन अचानक क्या हुआ कि तृतीय सप्ताह भी समाप्त हो गया, लेकिन आयोग के द्वारा कोई नोटिस नहीं निकाला गया कि आखिरकार रिजल्ट में क्यों विलंब हो रहा है। तो हम आज बताना चाहते हैं कि हम लोग सोलह और बीस तारीख को जेपीएससी का घेराव किए। मैडम से क्या वार्ता हुई, सभी विषय पर हम लोग वार्ता करेंगे, ठीक ना। तो ग्यारहवीं से तेरहवीं जेपीएससी है, इसका विज्ञापन संख्या है आपका एक ओब्लिक दो हज़ार चौबीस। विज्ञापन जारी करने की तिथि सत्ताईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को हुआ था। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तीन मार्च दो हज़ार चौबीस को हुआ था। पीटी सत्रह मार्च दो हज़ार चौबीस को हुआ था। और ये जो प्रारंभिक पीटी के रिजल्ट तिथि जो है ये आपके बाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस को जारी हुआ था। मेंस की परीक्षा का आयोजन तिथि बाईस, तेईस, चौबीस जून को हुआ था, ठीक है। तो हम बोलना चाहते हैं कि जेपीएससी सब कुछ समय पर, जेपीएससी सब कुछ समय पर अपना जो रिजल्ट है, अपना जो मतलब टाइम है, उस पर एकदम पूरे तरीका से फुलफिल रहती है। लेकिन ऐसा क्या रीजन रहा, ऐसा क्या रीजन रहा कि मतलब अपने ही बात में जेपीएससी फंस गई। अब फंसी कहाँ? सबसे पहले हम कहना चाहते हैं कि जेपीएससी के द्वारा इकतीस जुलाई को प्रेस विज्ञप्ति जारी किया गया था, जिसमें हमने आपको डिटेल्स बताया कि जल्द से जल्द ये आपका रिजल्ट प्रारंभ होगा और द्वितीय सप्ताह में साक्षात्कार प्रारंभ होगा। लेकिन सोलह अगस्त और बीस अगस्त को जब हम लोग मिलने गए, ठीक है, तो मैडम के द्वारा बोला गया कि रिजल्ट बन के तैयार है, हम रिजल्ट जारी नहीं कर सकते हैं। करीब दोनों दिन एक घंटा वार्ता हुआ, सभी विषय पर वार्ता हुआ। तो जब वार्ता हुआ तो उसमें बोली, और मैडम के पहली बार झारखंड के इतिहास में जेपीएससी कोई अगर सुधारने का काम किया था तो नीलिमा केरकेट्टा मैडम ने की थी, क्योंकि छात्रों का इतना विश्वास था, छात्र इतना भी हम लोग मतलब उठे, उनसे खुश थे कि पहली बार जेपीएससी जो है टाइम टू टाइम ये आपका जो है ये आपका रिजल्ट देने का काम कर रही है। लेकिन मैडम महोदया के आंख से आंसू पहली बार छलका है। ये बहुत बड़ी इस राज्य के लिए दुर्भाग्य की बात है कि किसी मतलब कोई जो रिटायरमेंट होने वाले हैं और रिजल्ट बन के तैयार है, रिजल्ट बन के तैयार है, लेकिन रिजल्ट देने में सक्षम नहीं है। क्यों? मेरा हाथ बंधा हुआ है। अब भैया हाथ क्यों बंधा हुआ है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। जब मैडम से हम लोग मिलने गए तो मैडम ने एक बात बोला कि एक डेस्टिनी शब्द है, डेस्टिनी शब्द का अर्थ होता है भगवान के भरोसे। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या झारखंड सरकार भगवान के भरोसे चल रही है?
क्या जेपीएससी इतनी बड़ी संस्था भगवान के भरोसे चल रही है? आखिर ऐसा क्या रीजन है कि मैडम के मुख से एक बात निकला, डेस्टिनी जो भगवान के भरोसे चल रही है। और मैं बोलना चाहता हूँ ये डेस्टिनी सब जो है जो भगवान के भरोसे चल रही है, तो आखिर क्यों जब 31 जुलाई को आप एक नोटिस जारी करते हैं, उसके बाद जब छात्र परेशान हो जाते हैं, तो मैं आपको बता दूं, इसका प्रमाण दूंगा कि इसमें सरकार और सरकार के सिस्टम हावी हो रहे हैं। जिस प्रकार छठा जेपीएससी में क्वालिफाई पेपर को जोड़ के पास किया गया, सातवां से दसवां जेपीएससी में बिना ओएमआर शीट के कॉपी चेक करके पास किया गया, जब हम लोग आवाज़ उठाए तो उनको बाहर किया। तो जब ग्यारहवां से तेरहवां जेपीएससी का जब रिजल्ट बन के तैयार है तो क्यों देने में आप मुकर रहे हैं? ठीक है, और आपके यदि मेंस का रिजल्ट अगर जल्द से जल्द अगर प्रक्रिया अंतिम प्रक्रिया प्रकाशित हो, हो जाती, तो अगर नहीं हो रही है तो इसमें पूरे तरीका से अनियमितता और धांधली की प्रबल संभावना है। इसका भी हम प्रमाण बताएंगे कि क्यों अनियमितता है और धांधली का क्यों प्रमाण है। चूंकि चूंकि वर्तमान में जेपीएससी अध्यक्ष पद का रिक्त है, चूंकि मैडम खुद अपने से त्याग पत्र दिए हैं, उस पर भी हम आएंगे। हम आपको बता दें कि मेंस का रिजल्ट जारी करने को लेकर छात्र द्वारा सरकार से सभी मंत्रियों से संपर्क किया गया। मैंने लगातार मुख्यमंत्री महोदय के यहाँ छः बार गया, लेकिन वहाँ का स्पेशल ब्रांच ने मुझे बाहर कर दिया। वहाँ के ओएसडी सर से मुलाकात हुई, ओएसडी सर कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री से हम नहीं मिलवा सकते हैं। उसी समय क्या होता है कि राजनीतिक संगठन के सभी मंत्रिमंडल, मिथिलेश ठाकुर हो गए, इरफान अंसारी जी हो गए, दीपिका पांडे जी हो गए, सबसे हम लोग फोन किए, सबसे सबको ही जा रहा है, सबको हाथ जोड़ रहे हैं, लेकिन मिलने से इनकार कर दिया जा रहा है। आखिर क्यों? इस राज्य का मुखिया अगर छात्र से नहीं मिल सकता तो किनसे मिलेंगे? सिर्फ राजनीतिक संगठन के लिए राज्य मिलने के लिए मुख्यमंत्री से बना है। ये सब देखते हुए और जेपीएससी के जो अध्यक्ष महोदया जी तो पहले थी, वो महामहिम से मिलकर सदस्यों की योग्यता और कार्यशैली पर भी चर्चा की है। क्योंकि एक असिस्टेंट प्रोफेसर एक प्रोफेसर की नियुक्त कर रहा है, बताइए कार्यशैली क्या है। और ये जो है हम आपको बता रहे हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से छात्रों के बीच गड़बड़ी अनियमितता को लेकर काफ़ी निराशाजनक स्थिति बना हुआ है। इसलिए कि सोशल मीडिया में हम लोग जो लगातार 16 और 20 को जो लगातार वार्ता करने का प्रयास किए, मुख्यमंत्री से मिलने का प्रयास किए, इवन राज्यपाल से भी मिलने का हम लोग प्रयास किए, लेकिन राज्यपाल महोदय भी मिलने से इनकार कर रहे हैं। लेकिन वही अगर राजनीतिक संगठन के लोग जाते हैं तो तुरंत मिल लेते हैं। क्या हो गया भैया, छात्र कहाँ जाएं? और अब तक हम सारे चीज़ बता रहे हैं, इस रिजल्ट पैनिंग बनाए रखने के लिए बिल्कुल इनकार नहीं किया जा सकता है कि जेपीएससी इसमें वो कर रही है ना, मनमानी कर रही है। एक मीडिया किन किन परेशानियों का सामना कर, करना पड़ रहा है। सबसे बड़ा चीज़ है कि जो मेंबर हैं, ये बात तो स्पष्ट है, जो मेंबर हैं सरकार के द्वारा चुने गए हैं, सरकार के द्वारा भेजे गए हैं। जो मेंबर का हम आपको नाम भी बता देते हैं, आपका जिसे पहला मेंबर है आपका अजीता भट्टाचार्य, ये असिस्टेंट प्रोफेसर है, लेकिन प्रोफेसर की नियुक्ति करती है। मैडम महोदय क्या क्या राज्यपाल से मिले, हम सब आपको बाकायदा प्रूफ के साथ हम लाए हैं। ये सुप्रियो भट्टाचार्य की पत्नी है। बताइए, एक राजनीतिक संगठन से जुड़ा हुआ व्यक्ति आयोग में बैठा हुआ है ना। उसके बाद जमाल अहमद जी, ये भी कोई कांग्रेस के कोई पुराने सदस्य के आ, मतलब कोई मतलब बड़े नेता के कहीं सुपुत्र हैं। और ये आपका अनिमा हंसदा, ये भी कहीं ना कहीं राजनीतिक संगठन से जुड़ी हुई है। ये तीनों मिलकर, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये पूरे राज्य के युवा कह रहे हैं कि ये तीनों मिलकर यहाँ का जो आ, जो रिजल्ट है वो उसमें गड़बड़ी हेरफेर करना चाहते हैं। मैडम जी बोल रही हैं कि हमारा हाथ बंधा हुआ है। आखिर क्यों हाथ बंधा हुआ है? कारण क्या है? कारण यही है कि इसमें अध्यक्ष महोदया का कुछ चला नहीं। अध्यक्ष महोदया खुद बोल रही हैं कि रिजल्ट बन के तैयार हम ईमानदारी से जारी करना चाहते हैं, लेकिन इस पर लोग दबाव देना चाहते हैं। दबाव कौन है? मैं तो खुल के बोल रहा हूं कि ये तीनों मेंबर का ही दबाव है। अगर ये तीनों मेंबर का दबाव नहीं रहता, जब मैडम के आंख से आंसू आ गया, मैडम ने प्रश्न चिन्ह भी कर दिया कि एक असिस्टेंट प्रोफेसर प्रोफेसर की नियुक्ति कर रही है। ये देखिए प्रमाण है, ये क्या है, आप देख सकते हैं कि मैडम महोदया ने क्या बोली है। आप देखिए यहाँ पर ये प्रमाण है, हम तो ये नहीं कह रहे हैं, ये पेपर में, ये पेपर में दिया हुआ, हमने तो नहीं बोला है। तो और भी चीज है, और ये जो देखिए, ये भी देखिए, मैडम महोदया ने खुद इनसे मिलकर सारी बातों से अवगत कराई है, सारी बातों से आप देख सकते हैं, ये तो हम झूठ नहीं बोल सकते हैं ना। और इसमें ये जो प्रश्न है कि आखिरकार एक राज्य की इतनी बड़ी संस्था है जो लाख लाखों युवाओं एक परीक्षा देते हैं और एक भरोसा करते हैं कि हमारा रिजल्ट फेयर होगा ना। तो अगर इसमें देखिए, इसमें हम बता रहे हैं कि बुधवार को खुद अपने त्याग पत्र दे दी मैडम महोदया, खुद त्याग पत्र दे दी अपने कि हमसे अब रहा नहीं जाएगा। वो उस दिन मिल के और सारा बात से उनको अवगत कराए, ठीक ना। मैडम महोदया राज्यपाल से मिलकर सारा बात अवगत कराएं। मतलब कि हम लोग लगातार राज्यपाल से मिलने की तैयारी की है, मुख्यमंत्री से भी मिलने की तैयारी करी है, लेकिन कोई सकारात्मक पहल नहीं है। आज कैबिनेट की मीटिंग है, पता नहीं अगर आज अध्यक्ष का नियुक्ति नहीं होता है, लेकिन हम सबसे बड़ा मीडिया बंधु के सामने ये प्रश्न करना चाहते हैं कि क्या कारण रहा, क्या कारण रहा कि मैडम महोदया रिजल्ट नहीं जारी करने पाई। क्योंकि ये इतिहास गवाह है कि जब से हेमंत जी आए हैं, छठा जेपीएससी को रद्द करने की बात बोले थे, वही छठा जेपीएससी में क्वालिफाई पेपर जोड़ के बच्चों को नियुक्ति दिए हैं। आखिर कब तक हम लोग घुटते रहेंगे? आज इक्कीसवीं सदी का झारखंड है, आज इक्कीसवीं सदी का लोकसभा भी, अरे सॉरी, झारखंड लोक सेवा आयोग भी होना चाहिए। लेकिन ये सब देखते हुए जब एक मतलब सरकार और सिस्टम से कैसे लड़ा जाए, उससे कैसे विजय पाया जाए, जो बच्चा दिन रात मेहनत करते हैं, तैयारी करते हैं, उनका परिणाम यही होता है कि रिजल्ट में हेर फेर करने के चलते आपने इंतजार करवाया कि मैडम का रिटायरमेंट हो तब हम रिजल्ट जारी करेंगे। ये सब स्थिति और परिस्थिति को देखते हुए अब हम लोग आ, मतलब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बोलना चाहते हैं कि अगर आज अगर जेपीएससी के अध्यक्ष महोदया या महोदय का नियुक्ति नहीं हुआ, समझ लीजिए कि जेपीएससी में ये तीन का जो नाम चल रहा है, अजीता भट्टाचार्य, जमाल अहमद और अनिमा हंसदा, इसमें सिस्टम और सरकार मिली हुई है। अगर नहीं मिली रहती तो ये रिजल्ट जारी हो जाता ना।
अगर हम कहना चाहते हैं कि जब आपका रिजल्ट बन के तैयार था तो रिजल्ट जारी कर देना चाहिए था। और हम मीडिया बंधु के माध्यम से ये एक संदेश सरकार तक पहुंचाना चाहते हैं कि आपके पास अभी भी समय है। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि एक ऐसे अध्यक्ष महोदय को लाएं जो मैडम ने खुद एक कैलेंडर दिखाई कि मैं कैलेंडर में कैसे कौन सा डेट में कौन सा एग्जाम लूँ, एकदम बोली कि मैं दस दस बजे ग्यारह ग्यारह बजे रात तक मेहनत किया था कि ये रिजल्ट कम से कम छात्र हित में अच्छे से हो जाए। लेकिन हमें लगता है कि सरकार और सिस्टम आगे क्या करना चाहती है, इसमें आ, उनके सदस्य लोग मिलकर क्या सच में खेला करना चाहते हैं। हम ये नहीं चाह, हम देखिए हमको कोई राजनीतिक से नहीं मतलब है, हमें मतलब है कि आज अगर इक्कीसवीं सदी का झारखंड है तो इक्कीसवीं सदी का झारखंड लोक सेवा आयोग होना चाहिए और रिजल्ट फेयर होना चाहिए। हम इसी को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस बोला है और सभी बातों को हमने रखा। अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप प्रश्न।